घर घर का श्रृंगार, प्रेम सनातन।
क्षणिक आराधना में प्रसन्न होने वाले देवाधिदेव महादेव। शिवरात्रि पर महादेव क्या अपने भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण करते हैं? कौन सा है वो प्रयोग जिन्हें शिवरात्रि में करने पर महादेव प्रसन्न हो जाते हैं? कौन सा है वो उपाय जिसे करने पर हर मनोकामना पूर्ण हो जाती है? आज महाशिवरात्रि पर देखें महाप्रयोग।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारे वीडियोस जल्दी से जल्दी प्राप्त हो सकें। आपके लाइक, शेयर और कमेंट हमारा उत्साहवर्धन करते हैं।
शिव और शक्ति के महामिलन की रात्रि होती है महाशिवरात्रि। कहते हैं कि इस दिन की हुई शिव आराधना निष्फल नहीं जाती है और यदि इस दिन आप शास्त्रीय विधान से शिव आराधना कर लें तो सभी मनोवांछित कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। वैसे भी देवाधिदेव महादेव क्षणिक आराधना में प्रसन्न हो जाते हैं। मात्र एक लोटा जल पर्याप्त होता है महादेव को प्रसन्न करने के लिए। लेकिन आज हम आपको कुछ ऐसे प्रयोग बता रहे हैं जिनके करने से महादेव प्रसन्न होंगे और ख़ास तौर यह प्रयोग अगर शिवरात्रि की रात में कर लिए जाएं तो सोने में सुहागा होता है। तो सबसे पहला प्रयोग है, जिन कन्याओं के विवाह में विलंब हो रहा है या विवाह में बाधा आ रही है, वो शिवरात्रि के दिन स्वच्छ व श्रृंगारित होकर शिव पार्वती का पूजन करें, माँ पार्वती का श्रृंगार करें, फिर ओम नमः शिवाय का जप करते हुए केसर मिले जल से शिव का अभिषेक करें, फिर शीघ्र विवाह का वरदान मांगे। निसंदेह ऐसा करते ही कन्या का शीघ्र विवाह होगा। शिवरात्रि को पारद शिवलिंग को लेकर घर में स्थापित करें, विधिवत पूजन करें, धन धान्य से परिपूर्ण होंगे। जिन लोगों को मंगल दोष है वे पके हुए चावल से शिवलिंग का श्रृंगार करें। जिन लोगों को मंगल दोष है वो पके हुए चावल से शिवलिंग का श्रृंगार करें।
जिन लोगों को वाहन या गाड़ी खरीदने की इच्छा पूर्ण नहीं हो पा रही है, लाख प्रयास के बाद भी वाहन या गाड़ी नहीं खरीद पा रहे हैं, वे शिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाते हुए हथेली से शिवलिंग को रगड़ें और फिर चमेली का पुष्प अर्पित कर ओम नमः शिवाय का जाप करें और भगवान से वाहन की कामना करें, निश्चय शीघ्र आपको वाहन प्राप्त होगा। शनि दोष से पीड़ित या रोग दोष से पीड़ित व्यक्ति काले तिल, दूध और जल से महादेव का अभिषेक करें। लंबी उम्र की कामना पूर्ण करने के लिए शिवलिंग पर दूर्वा अर्पित करें। शिवरात्रि के दिन 11 किलो चावल या गेहूं का दान धन धान्य से परिपूर्ण करता है, इसलिए अगर संभव हो तो शिवरात्रि को 11 किलो चावल या 11 किलो गेहूं का दान अवश्य कर दें। यदि किसी का धन कहीं फंस फंसा हुआ है या रुक गया है और लाख प्रयास के बाद भी वो नहीं मिल पा रहा है, तो शिवरात्रि के दिन सूर्योदय के एक घंटे के अंदर पंचामृत से शिव का अभिषेक करें और 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप कर जिस पर पैसा बकाया है उसका नाम लेकर महादेव से कहें, पैसा वापस मिलेगा। नौकरी प्राप्त करना हो या व्यापार में उन्नति, शिवरात्रि की रात्रि शिव जी को का अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय का जप करते हुए सफेद पुष्प अर्पित करें व 11 घी के दीपक शिवलिंग के आसपास मंदिर में जला दें। संतान की कामना पूर्ण करने के लिए आटे के 11 शिवलिंग बनाएं। अगर आप संतान की कामना करते हैं तो आटा के 11 शिवलिंग बनाएं, उनका विधिवत अभिषेक कर पूजन करें और फिर संतान की कामना करते हुए ओम नमः शिवाय का जाप करें। कष्टों और संघर्ष से मुक्ति पाने के लिए शिवलिंग पर तिल व जौ अर्पित करें। कर्ज मुक्त के लिए शिवलिंग पर पान अर्पित करना चाहिए। अगर शिवलिंग पर पान अर्पित कर रहे हैं तो आप कर्ज से मुक्ति प्राप्त कर लेंगे। सुख, वैभव, ऐश्वर्य प्राप्त के लिए शिवलिंग पर केला व अनार चढ़ाएं।
मन की शांति प्राप्त करने के लिए जल में तिल मिलाकर अभिषेक करें। ओम नमः शिवाय का जाप करें। ये महामंत्र है। अगर आप शिवरात्रि पर यह उपाय कर लेते हैं तो निसंदेह महादेव आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। शिवरात्रि शिव और शक्ति की मिलन की रात्रि होती है, इसलिए इस रात्रि को न गंवाएं। शिव और पार्वती की आराधना अवश्य करें।